हेलो फ्रेंड्स, मेरे इस palmistry and astrology video channel पे आपका स्वागत है। तो आज हम एनालिसिस करेंगे सैंड का और चेक करेंगे इसमें क्या-क्या नई चीज़ें हमें सीखने के लिए मिलती हैं। तो एज यूजुअल शुरू करूंगा फिंगर्स के एनालिसिस से, उसके बाद चेक करेंगे फिंगर्स की सेटिंग को एंड माउंट्स को, और सबसे लास्ट में हम चेक करेंगे लाइंस को। इस तरह से पूरे हैंड का जो एनालिसिस हम कंप्लीट करेंगे। तो चलिए मैं शुरू करने जा रहा हूं, साथ साथ ड्रॉ करता जाऊंगा आपके लिए ताकि आपको समझने में कोई दिक्कत ना हो। अपने हाथ की वीडियो बनवाने के लिए या फिर फ़ोन कंसल्टेशन लेने के लिए आप स्क्रीन पर दिखाए गए मेरे इस नंबर के ज़रिए संपर्क कर सकते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं इनकी जो हथेली है कुछ इस तरह से एक स्क्वायरिश शेप में नज़र आ रही है, जो इंडिकेट करती है एक हार्डवर्किंग टाइप की नेचर को। और अगर इनकी फिंगर्स को देखा जाए तो आप यहाँ पर देख पाएंगे फिंगर्स काफ़ी थिक नज़र आ रही हैं। फिंगर्स की थिकनेस को आप बेस फैलेंजेस से जज कर सकते हैं। फिंगर्स का थिक होना काफ़ी पॉजिटिव होता है। ऐसे व्यक्ति की एनर्जी एंड स्टेमिना काफ़ी अच्छा रहता है। यहाँ पर आप देख पाएंगे सभी फिंगर्स पर कुछ इस तरह की सीधी खड़ी रेखाएं भी आपको नजर आएंगी। ऐसी रेखाओं का होना दर्शाता है कि ऐसा व्यक्ति मिलनसार स्वभाव का होगा। ऐसे व्यक्ति जिनकी सभी फिंगर्स के ऊपर इस तरह की सीधी खड़ी रेखाएं मौजूद होती हैं, दूसरों के साथ बहुत अच्छे से तहजीब से पेश आने वाले होते हैं। एक बहुत अच्छी पर्सनैलिटी आपको ऐसे व्यक्ति की देखने को मिलेगी। यहाँ पर आप देख सकते हैं सभी फिंगर्स के बीच में कुछ इस तरह की क्लियर गैप्स बनते हुए, फिंगर्स के बीच में गैप्स का होना व्यक्ति की इंडिपेंडेंट नेचर को दर्शाता है। ऐसे गैप्स अगर सभी फिंगर्स में हो तो ऐसा व्यक्ति काफ़ी इंडिपेंडेंट स्वभाव का होता है, अपनी मनमर्जी का मालिक होता है, जो काम करने की एक बार ठान लेता है फिर उसको कर कर ही छोड़ता है। कुछ इस तरह का स्वभाव आपको ऐसे व्यक्ति का देखने को मिल सकता है। अगर हम पर्टिकुलर फिंगर्स की बात करें तो इनकी जो गुरु फिंगर है काफ़ी अच्छी लंबाई में है, काफ़ी थिक है। इस तरह की गुरु फिंगर व्यक्ति को काफ़ी अच्छी लीडरशिप क्वालिटीज देती हैं। ऐसे व्यक्ति नॉलेजेबल होते हैं जिनकी बृहस्पति फिंगर स्ट्रांग हो, दूसरों को रास्ता दिखाने वाली पर्सनैलिटी, दूसरों को गाइड करने वाली नेचर ऐसे व्यक्ति की आपको देखने को मिलेगी। अगर हम इनकी शनि फिंगर को देखें तो शनि फिंगर काफ़ी स्ट्रांग नज़र आ रही है, काफ़ी थिक है और अच्छी लंबाई में यहाँ पर आप इनकी शनि फिंगर को देख पाएंगे। इस फिंगर का स्ट्रांग होना दर्शाता है कि ऐसा व्यक्ति काफ़ी मेहनती स्वभाव का होगा।
ऐसे व्यक्ति जिनकी शनि फिंगर बिल्कुल सीधी होती है, हार्डवर्किंग होने के साथ साथ डिसिप्लिन्ड भी होते हैं। एक अनुशासन प्रिय और न्यायप्रिय टाइप की पर्सनैलिटी आपको ऐसे व्यक्ति की देखने को मिल सकती है और अपनी इन्हीं खूबियों की वजह से जीवन में काफ़ी अच्छी तरक्की कर पाने में भी ऐसा व्यक्ति कामयाब रहता है। अगर सूर्य फिंगर को देखें तो यह फिंगर आपको लंबाई में इनकी तर्जनी के लगभग इक्वल पहुँचती हुई नजर आएगी। सूर्य फिंगर का अच्छी लंबाई में होना व्यक्ति को क्रिएटिव नेचर का बनाता है। काफ़ी अच्छी आर्टिस्टिक क्वालिटीज ऐसे व्यक्ति के भीतर रहती हैं, लेकिन साथ ही साथ थोड़ी रिस्क टेकर टाइप की पर्सनैलिटी ऐसे व्यक्ति की आपको देखने को मिलेगी। इन लोगों की सूर्य फिंगर अच्छी लेंथ में होती है, ऐसे व्यक्ति जीवन में रिस्क लेने से नहीं घबराते और कई बार तो अपनी धन की इन्वेस्टमेंट्स के मामले में भी ऐसे व्यक्ति रिस्क ले लेते हैं और अपने धन को ऐसी जगहों पर लगा देते हैं जहां पर लॉस की संभावनाएं भी हों, जैसे शेयर मार्केट है, क्रिप्टो करेंसीज है, म्यूचुअल फंड्स है, मल्टी लेवल मार्केटिंग है। ऐसी चीज़ों की तरफ भी आपको व्यक्ति की रुचि देखने को मिल सकती है। मरकरी फिंगर की बात करें तो हल्की सी लो सेट फिंगर है। अगर फिंगर्स के नीचे एक लाइन ड्रॉ की जाए तो आपको कुछ इस तरह की एक रेखा बनती हुई नजर आएगी, जिसमें आप देख सकते हैं इनकी सूर्य फिंगर, इनकी शनि फिंगर और गुरु फिंगर तीनों की तीनों काफी ऊपर से शुरू होती हुई, जिन्हें हम हाई सेट फिंगर्स कहते हैं, लेकिन मरकरी फिंगर काफी नीचे से शुरू होती हुई, जिसे हम लो सेट मरकरी फिंगर कहते हैं। इस फिंगर का लो सेट होना व्यक्ति को थोड़ी शाई नेचर देता है, थोड़ा हेजिटेशन भरा स्वभाव आपको ऐसे व्यक्ति का देखने को मिल सकता है। जबकि इनकी मरकरी फिंगर की जो लंबाई है काफ़ी अच्छी है, बिल्कुल स्ट्रेट फिंगर है, जिसकी वजह से ऐसे व्यक्ति के कम्युनिकेशन स्किल्स और ऐसे व्यक्ति का बिजनेस एक्यूमेन स्ट्रांग होता है। चलिए आगे बढ़ते हैं और चेक करते हैं सभी माउंट्स को, उसके बाद हम चेक करेंगे इनकी सभी रेखाओं को भी। अगर हम इनके गुरु पर्वत की बात करें, यानी तर्जनी उंगली का नीचे का जो यह हिस्सा है, इसको गुरु पर्वत कहते हैं। और जिन लोगों के हाथ में यह हिस्सा उभरा हुआ हो, उठा हुआ हो, ऐसे व्यक्ति काफी ज्ञानवान होते हैं। और बृहस्पति माउंट का उभरा हुआ होना व्यक्ति को स्पिरिचुअल माइंडेड यानी आध्यात्मिक नेचर का भी बनाता है। ऐसे व्यक्ति 40 वर्ष की एज के बाद काफी अधिक आध्यात्मिक होने लगते हैं। जिनका बृहस्पति अच्छा होता है, ऐसे व्यक्ति को समाज में काफी अच्छा मान सम्मान मिलने लगता है। खासतौर पर मिडिल एज यानी लगभग 40 वर्ष की एज के बाद ऐसा व्यक्ति सोसाइटी में काफी अच्छा मान सम्मान पाता है और प्रतिष्ठा भी ऐसे व्यक्ति की बनती है।
ज्ञान के मामले में ऐसा व्यक्ति काफी भाग्यशाली होता है जिनका गुरु पर्वत इस तरह से उभरा हुआ हो, और धन के मामले में भी ऐसे व्यक्ति को बृहस्पति का साथ मिलता है और ऐसा व्यक्ति काफी अच्छा धन कमाने में जीवन में कामयाब रहता है। अगर हम बात करें इनके शनि पर्वत की, तो शनि का माउंट यहाँ पर हल्का सा दबा हुआ है और शनि पर्वत का दबना अच्छा संकेत नहीं होता। इन लोगों का यह हिस्सा दबता है, ऐसे व्यक्ति को जीवन में काफी सारे उतार चढ़ाव देखने को मिलते हैं। काफी सारे अप्स एंड डाउन्स के साथ साथ ऐसे व्यक्ति को जीवन में मेहनत भी अधिक करनी पड़ती है। अच्छी बात क्या है कि यहाँ पर आपको कुछ खड़ी रेखाएँ नजर आएँगी जिनको हम शनि की रेखाएँ कहते हैं। ऐसी रेखाएँ शनि पर्वत पर मौजूद हो तो ऐसे व्यक्ति की ओल्ड एज काफी अच्छी होती है। खासतौर पर साठ वर्ष के बाद का जो समय है ऐसे व्यक्ति का काफी कंफर्टेबल होता है। सिक्सटी की एज के बाद ऐसे व्यक्ति के पास धन की कमी नहीं रहती। अगर हम सूर्य पर्वत की बात करें तो आप देखेंगे सूर्य पर्वत पर एक से अधिक रेखाएँ हैं, लेकिन यह पर्वत भी आपको दबा हुआ नजर आएगा और सूर्य पर्वत का दबना व्यक्ति के जीवन में से यश को कम कर देता है। जिनका भी सूर्य पर्वत दबता है ऐसे व्यक्ति दूसरों के लिए कितना भी काम कर लें, दूसरों की कितनी भी मदद कर लें, बदले में कोई इनाम, कोई एप्रिसिएशन नहीं मिल पाता, जिसे हम यश की कमी कहते हैं। यहाँ पर आपको काफी सारी रेखाएँ नजर आएँगी। यह रेखाएँ जिसको हम सूर्य की रेखाएँ कहते हैं। वैसे तो सूर्य पर्वत पर अगर एक ही रेखा हो उसे सबसे अच्छा माना जाता है, लेकिन एक से अधिक रेखाएँ होने से व्यक्ति मल्टीटास्किंग होता है। एक रेखा होने से ऐसे व्यक्ति का फोकस किसी एक काम पर ही रहेगा, जिसकी वजह से ऐसा व्यक्ति जल्दी प्रोग्रेस पाता है। लेकिन जब एक से अधिक रेखाएँ होती हैं तो ऐसे व्यक्ति के भीतर आपको फोकस की कमी की समस्या नजर आएगी। ऐसा व्यक्ति किसी भी एक काम के ऊपर पूरा फोकस नहीं कर पाता, जिस वजह से जीवन में बार-बार काम बदलते रहने की समस्या का सामना भी ऐसे व्यक्ति को करना पड़ सकता है। मरकरी की बात की जाए तो इनका जो मरकरी माउंट है यह उभरा हुआ है, भले ही हल्का सा लो सेट है लेकिन उभरा हुआ मरकरी माउंट। इस तरह का मरकरी माउंट हाथ पर हो तो ऐसे व्यक्ति का बिजनेस एक्यूमेन अच्छा होता है। ऐसे व्यक्ति के कम्युनिकेशन स्किल्स भी काफी स्ट्रांग होते हैं। इन लोगों का बुध पर्वत यानी मरकरी माउंट स्ट्रांग होता है। ऐसा व्यक्ति अपने अच्छे कम्युनिकेशन स्किल्स और अपनी नॉलेज का इस्तेमाल करते हुए जीवन में अच्छी प्रोग्रेस कर पाने में कामयाब हो जाता है। मरकरी माउंट के ऊपर भी आपको कुछ इस तरह की छोटी छोटी खड़ी रेखाएँ नजर आएँगी। इस तरह की रेखाओं को हीलिंग लाइंस कहा जाता है और जिनके हाथ पर इस तरह की हीलिंग लाइंस होती हैं, ऐसे व्यक्ति दूसरों की प्रॉब्लम्स को समझने वाले होते हैं। ऐसा व्यक्ति अपने शब्दों से, अपने कर्मों से, अपनी सलाह या कंसल्टेशन के जरिए लोगों की प्रॉब्लम्स को दूर करने में सक्षम होता है। चलिए आगे बढ़ते हैं और चेक करते हैं इनकी मेजर लाइंस को। हमारे हाथ में तीन मेजर लाइंस होती हैं, जिसमें सबसे ऊपर की रेखा को हार्ट लाइन कहा जाता है। यह जो रेखा है इसको हार्ट लाइन कहते हैं। यह जो रेखा है जो इनके हाथ में दो भागों में बटी हुई है, इस रेखा को कहा जाता है मस्तिष्क रेखा यानी माइंड की लाइन, और यह जो रेखा है इसको कहा जाता है जीवन की रेखा। आप यहाँ पर एक, एक रेखा और देखेंगे, यह जो रेखा है यह मरकरी लाइन कहलाती है। हाथ में मरकरी लाइन हो तो ऐसा व्यक्ति एक स्ट्रॉन्ग बिजनेस एक्यूमेन का इस्तेमाल करते हुए जीवन में अच्छी प्रोग्रेस पाता है। इनके हाथ में जो इनकी हार्ट लाइन है आपको काफ़ी कर्व्ड नजर आएगी। इस तरह की कर्व्ड फॉर्मेशन में हार्ट लाइन का होना व्यक्ति को केयरिंग नेचर का बनाता है। थोड़ी इमोशनल पर्सनैलिटी भी आपको ऐसे व्यक्ति की देखने को मिलेगी। इस तरह की जो लाइन जो गुरु पर्वत के बिल्कुल करीब पहुँच जाए, व्यक्ति को दिल का बहुत अच्छा इंसान बनाती है। ऐसे व्यक्ति धार्मिक प्रवृत्ति के होते हैं और दूसरों की मदद करने वाले होते हैं। थोड़ी इमोशनल पर्सनैलिटी होने की वजह से ऐसे व्यक्ति को जीवन में थोड़ा स्ट्रेस या तनाव भी देखने को मिलता है। आप यहाँ पर देखेंगे इनकी जो मस्तिष्क रेखा है वो दो भागों में बटी हुई है। नॉर्मली जो मस्तिष्क रेखा होती है वो कुछ इस तरह से एक ही रेखा के रूप में होती है। आप बहुत सारे हाथों में देखोगे एक ही लंबी और स्पष्ट लाइन इस तरह से हाथ में नजर आएगी, लेकिन यहाँ पर यह रेखा इस तरह से दो भागों में बटी हुई, जो यहाँ पर व्यक्ति के विचारों में चेंज आने की इंडिकेशन देती है। खासतौर पर यह रेखा जो काफी ऊपर है और जीवन रेखा से हटकर चल रही है, यह नीचे वाली जो रेखा इसको जीवन की रेखा कहते हैं, और यह जो ऊपर की ब्रांच है इसी को माइंड लाइन या मस्तिष्क रेखा कहते हैं। जिस यहाँ पर आप इन दोनों रेखाओं में एक बड़ा गैप देखेंगे। इस तरह का गैप होना व्यक्ति को इंडिपेंडेंट स्वभाव का बनाता है। ऐसे व्यक्ति छोटी एज से ही अपने डिसीजंस खुद से लेने वाले होते हैं। इस तरह की जो इस तरह का गैप है इन दोनों रेखाओं के बीच में व्यक्ति को थोड़ा रिबिलियन स्वभाव का भी बनाता है, थोड़ी जिद्दी नेचर, और ऐसा व्यक्ति जो काम करने की एक बार ठान लेगा फिर उसको कर कर ही छोड़ेगा, कुछ इस तरह का स्वभाव देती है। इस रेखा में शिफ्ट होना यहाँ पर प्रैक्टिकलिटी को बढ़ा रहा है और जब भी कुछ इस तरह का कोई गैप आता है इस रेखा में तो वह व्यक्ति को कुछ मानसिक तनाव और स्ट्रेस जैसी समस्याएँ भी दे सकता है। ओवरऑल आपको यहाँ पर यह रेखा अच्छी नजर आएगी। यहाँ पर इस रेखा का आगे चलकर एक पैरेलल इनकी हृदय रेखा के साथ चलना काफी पॉजिटिव है। मिडिल एज के बाद काफी अच्छी मेंटल स्टेबिलिटी को ऐसा व्यक्ति एंजॉय करता है। इनकी जीवन रेखा को देखा जाए तो यह रेखा आपको इस एरिया से चलकर यहाँ तक, उसके बाद यह रेखा शिफ्ट होकर आगे बढ़ती नजर आएगी। सिक्सटीज की एज में चलकर इस तरह का गैप होना व्यक्ति की हेल्थ को भी कमजोर करता है, लेकिन ओवरऑल यह रेखा आगे तक बढ़ रही है, जिसकी वजह से इनकी एज लगभग 75 यानी 75 के आसपास रहने की प्रबल संभावनाएँ रहेंगी। अगर हम देखें इनके हाथ में केतु एरिया पर बनने वाले इस फिश के सिंबल को, यह सर्कल के अंदर आपको एक चिन्ह नजर आएगा कुछ इस तरह से। यह जो एक चिन्ह है, इसी चिन्ह को मत्स्य का चिन्ह यानी फिश का सिंबल कहा जाता है। और जिनके भी हाथ पर इस तरह का फिश का सिंबल इस एरिया में बने, ऐसे व्यक्ति जीवन में लंबी दूरी की यात्राएँ करते हैं। फॉरेन ट्रैवल करने के योग भी इस तरह के चिन्ह की वजह से बनते हैं। और यह चिन्ह होने से जीवन में कई बार आकस्मिक धन का लाभ होता है। ऐसे व्यक्ति को शेयर मार्केट से, लॉटरी के जरिए, इंश्योरेंस के जरिए या फिर इनहेरिटेड वेल्थ यानी पुश्तैनी जमीन जायदाद के जरिए भी धन की प्राप्ति होने के योग जीवन में बनते हुए देखे जा सकते हैं। आप देखेंगे इनके शुक्र पर्वत को तो यह माउंट काफी उठा हुआ है। इस माउंट का उभरा हुआ होना काफी पॉजिटिव होता है। इस तरह का शुक्र पर्वत होने से व्यक्ति को अपने जीवन में हर तरह की सुख सुविधाएँ हासिल हो जाती हैं। अगर इनके चंद्र पर्वत को देखें तो आपको इनका मून का एरिया भी काफी प्रोमिनेंट नजर आएगा, लेकिन यहाँ पर बहुत ही हल्के ब्राउन कलर के स्पॉट भी आपको देखने को मिलेंगे। इस तरह के स्पॉट होने से व्यक्ति को बेचैनी यानी एंजाइटी जैसी समस्या का सामना भी जीवन में करना पड़ सकता है। तो दोस्तों, ये कुछ एनालिसिस थे इनके हैंड के बारे में और मेरी कोशिश यही रहती है कि सभी सवालों के जवाब एक ही वीडियो के थ्रू दे पाऊं, लेकिन फिर भी कोई ना कोई चिन्ह या सवाल रह जाता है। तो इनसे रिक्वेस्ट है कि अगर इनका कोई क्वेश्चन पेंडिंग है तो मुझे व्हाट्सएप पर मैसेज करें। मेरा वीडियो वॉच करने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।